मैं डॉक्टर वेज प्रकाष नवादा बिहार मेरे इस रिलेक्सेशन हिपनोसिस ओडियो की मदद से आप अपनी गहरी चिंता और तनाव की इस्थिती पर काबू पाशकते हैं मेरा यह ओडियो सुरच्छित तरीके से आपको रिलेक्सेशन की गहरी अवस्था में ले जाएगा और रोजमर्या के तनाव और चिंताओं से निपटने में आपकी मदद करेगा इसकी उच्छी अस्तरी हिपनोसिस तक्निक और सेल्फ टू दर सेकेंड ओडियो तक्निक की मदद से आप अपने जीवन को प्रवहावी रूप से बदल सकते हैं रिलेक्सेशन का सबसे आसान तरीका यह है कि आप मेरे द्वारा बताये गए निर्देश को फॉलो करें केवल महसूस करें यह एक नेचूरल अस्टेज है जिसे आप आसानी से अनभो कर पायेंगे मेरे इस सेशन के दवरान आप अपने को आरामदायक इस्थिती मिलाने के लिए थोड़ा बहुत हिलना डूलना पड़े तो कोई बात नहीं इस तरह की चीजें आपको प्रेशान नहीं करेगी बलकि आपको और ज़्यादा रिलेक्स और आरामदायक इस्थिती मिले जाएगी अब मैं चाहता हूँ कि आप अपने शर और अपनी आखों पलकों अपनी गाल अपनी मूख और अपने जबडों के मसल्स को रिलेक्स होने दें अपनी सर के सारी मसल्स को रिलेक्स होने दें अब जब आपने अपने सर के मसल्स को रिलेक्स हो चुके हैं तो अपनी गर्दन और कंदे के सारी मसल्स को रिलेक्स करें आपके गर्दन और कंदे के मसल्स रिलेक्स हो चुके हैं अब अपने बाहों के मसल्स को रिलेक्स होने दें अब अपने सरीर की ओर ध्यान दें और महसूस करें कि आपका सर, आपका गर्दन और आपके कंधे पूरी तरह से रिलेक्स हैं अपने बाहों की ओर आप ध्यान दें आपकी बाहें बिलकुल रिलेक्स्ड मूड में हैं और इसके साथ आपके हाथ तथा हाथों की अंगुलियां भी रिलेक्स हो रही है ये सोचें कि आपकी छाती और आपका पेट पूरी तरह से रिलेक्स हो रहा है अपनी छाती और अपने पेट को रिलेक्स होने दें और सारे मसल्स को धीला छोड़ दें आपके हाथ और जादा रिलेक्स हो रहे हैं और धीरी धीरी उसमें भारी पना रहा है अपने हाथों में किसी भी तरह के तनाव को दूर होने दें अपने पूरी शरीर को धीला छोड़ें और हर तरह के तनाव को दूर होने दें आपकी सासें धीमी और अस्थिर होते जा रही है जैसे जैसे आप गहरी सांस ले रहे हैं आपका सिरीर और भी ज़्यादा रिलेक्स हो रहा है आप इस रिलेक्सेशन को अपनी कमर और जांगों में भी महसूस कर रहे हैं अपने पैरों और पैर की अंगुलियों को रिलेक्स होने दें आप धीरे धीरे और भी ज़्यादा रिलेक्स होते जा रहे हैं और आप द्वारा इस रिलेक्सेशन की फिलिंग को अपने से नीचे उतरते भी महसूस कर रहे हैं रिलेक्सेशन की इस फिलिंग आपके सर से नीचे गर्दन से होते हुए आपकी पीट और आपकी कमर तक पहुँच रही है आपके पैर और भी ज़्यादा रिलेक्स हो रहे हैं और पैरों की अंगुलियां पहले से बहुत ज़्यादा रिलेक्स हो चुकी हैं आपके सरीर की शारी ठकान, चिन्ता और तनाव दूर हो रहे हैं और आप रिलेक्स और बहुत ही अच्छा अन्भो कर रहे हैं आपकी सासें धीमी और गहरी होती जा रही हैं आपके हर सास के साथ आपका सरीर और भी ज़्यादा शान्त और आरामदायक महसूस कर रहा है अब आप अपनी आख्छें बंद करें और रिलेक्स करें अब धीरी इसे गहरी सासे लें दूसरी गहरी सासे लें जीतनी गहरी आप ले शकते हैं और अब तीसरी गहरी सासे लें और इसे तीन सेकेंड तक रोक करके रखें एक, दो, तीन अब सास छोड़ें और रिलेक्स करें हर सास के साथ अपने को रिलेक्स करने की कुशिश करें धीमी गती से सास को लेते रहें आप इमेजिक करें आप कलपना करें कि एक कोमल कोहरा छट से नीचे की और आ रहा है ये धीरी धीरी नीचे आ रहा है जिसमें आपके सर से पैर तक पूरी शरीर को ढख लिया है इस कोहरे से ढखते ही आपका शरीर पहले से और भी ज़्यादा रिलेक्स और शांत मसूस कर रहा है आप और ज़्यादा आरामदायक इस्थिती में जा रहे हैं आप ध्यान दे रहे हैं कि सर से लेकर के पैर तक पूरी तरह से रिलेक्स महसूस कर रहे हैं आपकी पलकों में धीरी धीरी भारी पना रहा है आपके जबड़ों के सारे मसल्स और भी ज़्यादा धीली हो रहे हैं आपके चेहरी और मुव के सारे मसल्स रिलेक्स हो रहे हैं जैसे जैसे ये कोहरा आपके शरीर को धक रहा है आप पहले से और भी ज़्यादा रिलेक्स होते जा रहे हैं आपके हाथ और हाथों के अंगुलिया धीरी धीरी रिलेक्स हो रही है आपके हाथों में भारी पन बढ़ता जा रहा है आप अंदर से बिलकुल शांत और अस्थिर महसूस कर रहे हैं और आपको नेंद की अन्भूती हो रही है गहरी और गहरी नेंद अब आप सोई आप अपने च्छाती और पीट को रिलेक्स महसूस कर रहे हैं आपकी पीट और आपकी कमर बिलकुल रिलेक्स मूड में है ये कोहरा आपके पैरों को भी रिलेक्स कर रहा है आप धीरी धीरी और ज़्यादा शांत और ज़्यादा रिलेक्स महसूस कर रहे हैं रिलेक्सेशन की ये फिलिंग और भी गहरी होती जा रही है आपके पैरों से हर तरह के तनाव दूर हो रहे हैं और आपके पैरों के मसल्स धीले हो रहे हैं आपके पैरों की अंगुलियां भी रिलेक्स हो रही है आपका पूरा सरी धिला पड़ रहा है और आप गहरी और भी गहरी और भी गहरी नीद में शोएं आप धीरी धीरी और गहरी रिलेक्सेशन की अवस्था में जा रहे हैं आप गहरी नीद में शोएं बाहर की दुनिया धीरी धीरी धूनली होती जा रही है आप और गहरी नीद में जा रहे हैं और भी ज़्यादा रिलेक्स और भी ज़्यादा रिलेक्स हो रहे हैं आप और गहरी रिलेक्सेशन की अवस्था में जा रहे हैं अगर आपका मन भटकता है तो इसे रोकने की कोशिश ना करें बस मेरी आवाज पर ध्यान दें आपका सबकॉंसिस माइंड में सभी बातों को बड़े ही ध्यान से सुन रहा है आप पहले से और भी ज़्यादा शान्त और रिलाक्स महसूस कर रहे हैं और शोय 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 और भी गहरी निन में शोय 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 जब कभी भी आपको मेरी आवाज सुनाई देगी आपका सरीर और मन दोनों एक गहरी रिलेक्सेशन की अवस्था महसूस करेगा अब मैं एक से पांस तक गीनूँगा तो आप सजग हो जाएंगे और बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा महसूस करेंगे आपके सरीर के सभी नॉर्मल फिलिंग वापस आने लगेगी और आप बहुत ही अच्छा, श्रांत और रिलेक्स हलकापन महसूस करेंगे मेरे पांस गिनते ही आप अपनी आखें खोल देंगे एक, आप धीरी धीरी नेंद से वापस आ रहे हैं दो, आप और ज़्यादा शजग हो रहे हैं तीन, सभी नॉर्मल फिलिंग वापस आ रहे हैं चार, आपकी आखें खुलने के लिए पूरी तरह से तयार हो चुकी है और पांच, पूरी तरह से जागे हुए, बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं अपनी आखों को खोल लें लें हो उती है और पांच, लें रहे हैं और को ब में जाखने के को अच्छा महसूस कर रहे हैं